तो आज मैं Natural Gardening और organic sorry natural farming organic farming natural gardening organic gardening जो भी बोल लो तो नेचुरल और organic वर्सेस organic के बारे में बात करूँगा कि क्या मैं बोलता रहता हूँ नेचुरल क्या है organic. So see natural simple right तुम्हारा जंगल है। जंगल में नेचुरली जो है कुछ भी ग्रो हो रहा है। बड़े पेड़ हैं, बड़े पेड़ के नीचे छोटे पेड़ हैं, अपने आप ग्रो हो रहे हैं और उसमें जो है किसी चीज़ की डिफिशियंसी भी नहीं होती। पत्तों का आप लीफ इंडेक्स देखोगे, ग्रीनरी देखोगे तो आपको लगेगा जो है कि सब कुछ है उसमें, राइट। तो everything plants needs it's there already. तो it means कि बाहर से हमको देने की ज़रूरत नहीं है। तो अब आते हैं थोड़ा organic पार्ट पे। तो organic पार्ट में क्या है कि आपको पौधे को देना है, पौधे को देना है मतलब जैसे आप वर्मी कंपोस्ट डालते हो, सबसे इजी एग्जांपल है कि वर्मी कंपोस्ट आपने डाला। तो वर्मी कंपोस्ट आप मार्केट से गए और 25 केजी का बैग मैं यहाँ आपको बता रहा हूँ, आप 300 केजी ऐसा 300 रुपीज़ ऐसा कुछ तो ऐसा आपको मिलेगा, मे बी 200 मिल जाए, 150 मिल जाए, that is kind of, but yeah at least you spend some money and you got that. And इस पे प्लांट्स को आपने दिया वर्मी कंपोस्ट और वन मंथ मस्त प्लांट जो है चल गया, ठीक है, अच्छी फ्लावरिंग हुई, फ्रूटिंग हुई, आपने ले लिया। और ये सपोज करो ये आपका रोज़ है, आपने रोज़ आया और आपने इसमें वर्मी कंपोस्ट डाला और वन मंथ में ऑफकोर्स इसका खुराक मिला, अच्छा ग्रोथ हुआ, फ्लावरिंग आया और फिर से जो है आप वन मंथ के बाद आपको प्लांट्स को फिर से रिक्वायरमेंट होगी कंपोस्ट की, राइट, क्योंकि उसको नया फ्लावरिंग करना है, नया शूट करना है। आपने यहाँ पे इसको प्रूनिंग कर दिया तो नया आपको ग्रोथ चाहिए ऑफकोर्स, राइट। तो वो कहाँ से आएगा? फिर से आपको मार्केट जाके फिर से लेके आना पड़ेगा, हंड्रेड रुपीज़ का नेक्स्ट टू मंथ के बाद फिर से लाना पड़ेगा। और ये जब आप स्टार्ट करते हो गार्डनिंग तो आपको लगता है इजी है, चलो ठीक है टू हंड्रेड रुपीज़ है। मैंने जब स्टार्ट किया था गार्डनिंग तो ये इसमें जो है फोर्टी फाइव थाउजेंड जो है क्यारी में लग गया, तो गमले एक गमले कितना सत्तर रुपये के आते हैं, तो ऐसे ऐसे करके वन पॉइंट फाइव लाख तक ईज़िली चला गया, ईज़िली चला गया, बियॉन्ड that actually. वो छोटा छोटा चीज़ें बाद में समझ में आती है आपको। ये लेके आओ जो है वर्मी कंपोस्ट लेके आए, नीम खली लेके आए, नीम ऑयल लेके आए, स्प्रे बोतल लेके आए, मतलब देखो ये organic जो मार्केट से आप ले लेके आते हो, मैं उसको बोलता हूँ कि वो organic farming है, organic gardening है। तो लाते क्यों हैं? लाते इसलिए हैं कि पौधों को जो है आपको हेल्दी रखना है और कीड़ों से बचा के रखना है। तो सारी कवायद जो है वहीं पे स्टार्ट होती है। आप मार्केट पे डिपेंडेंट हो गए, पौधे को आपको ग्रोथ हमेशा करती रहनी है और आपको हमेशा मार्केट से लाते रहना है। तो और तो ये दिक्कत है, यही दिक्कत है। पैसे ये वन टाइम नहीं है एक्चुअली, ये रिकरिंग है। Try to understand, it's not one time. आपने स्टार्ट करा, आपने वन जो है आपने छोटा सा गार्डन है, आप सोचोगे कि ठीक है जो है हमारा छोटा सा ही गार्डन है, मेरा भी छोटा ही है, ये हमारा eight hundred square feet area होगा और ज़्यादा बड़ा गार्डन नहीं है, तो इसमें छोटा ही गार्डन है, ये बड़ा गार्डन नहीं, नहीं मान के चलना। मे भी आप सोच रहे हो कि हमारा एकदम बालकनी में हमने लगाया हुआ है, चार पांच पौधे हैं, हमको जो है लाने में क्या ही हर्ज है। तो देखो, आप अगर फ्लावर प्लांट लगाते हो या कुछ ऐसे प्लांट जो फ्लावर और फ्रूट नहीं देते हैं, फ्लावर और फ्रूट गिविंग प्लांट जो है उनको न्यूट्रिशन ज़्यादा चाहिए होता है फर्स्ट ऑफ ऑल। तो जो नॉर्मल डेकोरेटिव प्लांट्स होते हैं, जैसे तुम्हारा स्नेक प्लांट है, राइट, स्नेक प्लांट वो देखो लगा हुआ है, तो उसको पानी कम चाहिए, न्यूट्रिशन कम चाहिए, एक बार लगा दिया पड़ा हुआ है, और तुम्हारा एलोवेरा है या कुछ और जो प्लांट्स लोग लगाते हैं इंडोर प्लांट्स टाइप का, तो उनको ज़्यादा न्यूट्रिशन की रिक्वायरमेंट नहीं होती और पानी की रिक्वायरमेंट नहीं होती और वो अच्छे खासे चल जाते हैं। तो उनके लिए बात मैं नहीं कर रहा हूँ, मैं ऐसे प्लांट्स की बात कर रहा हूँ, जब ये नेचुरल और organic ये gardening की बात कर रहा हूँ, तो मैं न्यूट्रिशन जो ज़्यादा लगता है ना, ये जो वेजिटेबल्स प्लांट हैं जिसमें आपको फ्रूटिंग और फ्लावरिंग लेनी है, उनके लिए मैं बात कर रहा हूँ। अगर आपको ये चीज़ चाहिए तो देखो दो ऑप्शन है, एक तो organic है, एक नेचुरल है। तो organic में क्या है कि आपको मार्केट पे डिपेंडेंसी हो गई, आपको बार बार ला के डालता रहना पड़ेगा, देना पड़ेगा, तब आपको फ्लावरिंग अच्छी मिलेगी, फ्रूटिंग अच्छी मिलेगी, ठीक है। और यही चीज़ नेचुरल पे आते हैं। अब ये चीज़ हम नेचुरल में कैसे अचीव करेंगे, राइट। तो देखो वर्मी कंपोस्ट आप लेके आते हो, वर्मी कंपोस्ट क्या है? केचुए का जो अर्थवॉर्म्स है उसका पॉटी, आई मीन उसका वेस्ट जो भी है <laughs> बोल दो, हाँ, थोड़ा पॉटी अजीब सा लगता है, but that's what it is, right. और देखो जब अर्थवॉर्म का जो बॉडी से एक लिक्विड निकलता है, अर्थवॉर्म कुछ तो बोलते हैं उसको, जो है वो बहुत अच्छा होता है, वो आप मिस कर गए, आपने वर्मी कंपोस्ट डाला तो वो आप तो मिस कर गए। बाकी जो है मिट्टी को पोरस बनाता है, नीचे जाएगा ऊपर जाएगा, वो चीज़ आप वर्मी कंपोस्ट लाओगे तो आपने खाद डाला बस हो गया, आपका टू थ्री मंथ चला, उसके बाद फिर से आप मार्केट लेके आना है। और देखो अब सोचो कि अगर वही चीज़ जो है आपके इसमें है, सॉइल में है, आपका अर्थवॉर्म यहीं पे है, राइट। इसमें देखो पूरा एकदम जो है एकदम अर्थवार्म जो है इसको देखो मॉइस्चर और अंधेरा मेंटेन है तो इनकी एक्टिविटी ज़बरदस्त रहती है। तो मेरे केस में क्या है कि मैंने तो उसमें अभी मैं बताऊंगा कि नेचुरल फ़ार्मिंग के लिए स्टार्ट कैसे करना है बट मैं अभी देखो आ, मेरे केस में क्या है कि ऑलरेडी सेटअप है समझो। तो मैं इसमें कुछ भी नहीं डाल रहा हूँ अभी। ये जो भी ग्रीन्स दिख रहे हैं बहुत ज़्यादा लस ग्रीन या बहुत ज़्यादा ग्रोथ में भी नहीं होगा लेकिन गुड इनफ है क्योंकि मैं वेजिटेबल्स ग्रो कर रहा हूँ जो मैं ग्रो कर रहा हूँ मेरे भर का और उससे ज़्यादा ही हो जाता है एक्चुअली ठीक है? तो अगर मैं मेहनत करता मैं मेहनत नहीं करता हूँ सीरियसली मैं मेहनत नहीं करता हूँ जो सुबह शाम या मतलब अल्टरनेट डे टाइम दे सकता है छत पे one hour literally you will do amazing just amazing simply आप organic फ़ार्मिंग कभी नहीं करोगे। ट्रस्ट मी काम करता है ये ये that work सी अभी क्या है कि मेरे सॉइल में अर्थवॉर्म्स हैं। पूरे ये देखो मिट्टी का टेक्सचर देख रहे हो? पूरी मिट्टी जो है ऐसा जो एक मिट्टी में अपने पानी डाला और जब उस पर सनलाइट पड़ता है तो एक क्रैक्स आ जाता है। तो कब आता है? देखो केमिकल फ़ार्मिंग में भी वही होता था क्योंकि उसमें केचुए हैं नहीं और आपने खाद डाला और जैसे ही जो है थोड़ा सा पानी जो है डाला और पानी सूखा तो मिट्टी फट जाती है पूरा ऑक्सीजन बाहर से लेने के लिए राइट? लेकिन मेरी मिट्टी में क्या है कि केचुए जो है, जो मिट्टी है ऊपर की एकदम सॉफ्ट कर दिए हैं। तो जब ये सूखता भी है ना अब तो इसमें क्रैक्स नहीं आते हैं। पूरी मिट्टी सॉफ्ट हो गई है। अभी वैसे मैं ऐसे हाथ से भी निकाल दूँ ना, ये मिट्टी हाथ से भी खोद देंगे इसको। तो ये देखो एडवांटेज है। देखो यहाँ पे केचुआ है आपके इसमें, ये आपका वर्मी कंपोस्ट की फैक्ट्री है इसमें। You getting live जो है, जो आपका जो केचुए का वेस्ट है, वो लाइव इसको मिल रहा है डायरेक्ट। और उससे अच्छा अगर आप सोचते हो खाद नहीं है तो that is correct. तो आपको एकदम लाइव मिल रहा है, फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल फ्रेश मिल रहा है और ओरिजिनल खाद मिल रही है। देखो अभी क्या होता है कि जब आप वर्मी कंपोस्ट बनाते हैं ना लोग, तो केचुए को जो है वो वर्मी कंपोस्ट जो प्रोसेस होता है उसमें क्या है कि आपने काउडंग डाला, ठीक है, काउडंग के ऊपर जो है आपने मॉइस्चर बनाया, उसमें बोरा बैग वगैरह डाले बनाने के लिए, उसमें अर्थवॉर्म्स अपना खाना शुरू किए। और जब वो बनाते हैं कैसे कि जब बैग ऊपर से हटा देते हैं तो ऊपर से लाइट पड़ने लगती है तो केचुए नीचे चले जाते हैं, ऊपर वाला पोर्शन हटाए, उसको जो पॉटी जो था ऊपर वाला उसको निकाले एक लेयर और उसको साइड में रख दिए। साइड में रखते हैं वो पूरा उसको छानते हैं, सुखाते हैं, तो उसका न्यूट्रिशन लॉस बहुत हो जाता है। आपके घर पे आते आते बैग में भर के वो उसमें वो वैल्यू नहीं रहती है वर्मी कंपोस्ट की। आपका एकदम ओरिजिनल वर्मी कंपोस्ट जो वर्मी वेस्ट है ना, वो इसमें मिल रहा है।
तो उसकी बात ही अलग होती है। उसका जो टेक्सचर है, लीफ इंडेक्स आप अगर सही से करोगे ना तो वो बात ही अलग है। तो उसमें देखो अभी क्या है कि आपने केचुए अब सपोज़ करो आ गए, तो मेरे केस में क्या है, मैं मतलब प्रॉब्लम क्या है और आप क्या आप बेटर कर सकते हो, मैं वो बात बता रहा हूँ। केचुए आपने देखो, इसमें केचुए लाने के लिए सिंपल सी बात है, आप देखो कुछ फंडे हैं, जैसे एक गौकृपामृतम है या जीवामृत है। मैं इस कहूँगा, अब बाकी ओ डब्ल्यू डी सी वो वगैरह होता है, वो पता नहीं, वो स्टेबल मुझे नहीं लगा अभी तक कुछ खास। तो गौ कृपामृतम है क्या, ये तुम्हारा गोपाल भाई सुतारिया, ये गुजरात के हैं, तो उन्होंने बनाया हुआ है, उनका प्रोडक्ट है, फ्री है, ऑफकोर्स कोई पैसा नहीं मांग सकता आपसे, that's what he advertise that in that way actually. तो गौ कृपामृतम में क्या है कि आप उसमें छाछ मिलाओ, एक लीटर छाछ, एक लीटर जो है गौ कृपामृतम, और उसमें एक किलो गुड़ डाल दो, 200 लीटर का आपका तैयार हो गया। मैंने बनाया भी हुआ है नीचे, लेकिन मैं क्या है कि डाल, देखो वहाँ पे मेरा ड्रम है एक, उधर जीवामृत भी मैं, मुझे गोबर वोबर मिल गया था, तो गोबर जीवामृत भी बनाने का आपको इंटरनेट पे मिल जाएगा। वो सिंपल सेम फंडा है, उसमें वही गोबर गौमूत्र यही टाइप टाइप का लगता है। तो देखो दो तरीके हैं, गौमूत्र थोड़ा सा टफ होता है हमको सिटी में मिलना, इसलिए हमने जो है गौकृपामृतम ईजी रहता है, क्योंकि वो देसी गाय का आपको दूध मिला के वो छाछ बनाना है एक्चुअली, मट्ठा मट्ठा वो डालना रहता है, तो वो ईजिली हो जाता है, इसलिए गौकृपामृतम हम यूज़ किए। तो उससे क्या हुआ, क्यों यूज़ किए, उससे हम जब मिट्टी में डाले फर्स्ट टाइम, तो हमारे अर्थवार्म की एक्टिविटी, अर्थवार्म्स आ गए, उससे जो है वो कल्चर जो है अर्थवार्म डेवलप करेगा फर्स्ट। तो एक बार डेवलप कर दिया तो आपका अर्थवार्म आ गया तो बात ख़त्म, डालने की भी ज़रूरत नहीं है। That's what is happening. See यहाँ पे क्या है कि आप रेगुलर डालते रहोगे that is better, क्योंकि देखो उसको आप एज ए इंसेक्टिसाइड, आपका पेस्टिसाइड और जो है तुम्हारा एज ए कंपोस्ट, सब कुछ काम वही करता है, ऑल इन वन है। पहली बात तो चाहे उसको पत्ती पे डालो, चाहे खाद में डालो, चाहे पानी में मिला के डालो, वो पूरा ऑल इन वन काम करता है। आप उसको रेगुलरली आप एक हफ्ते में भी डाल रहे हो ना, तो जो बात आपको मिलेगी आप ऑर्गेनिक को गाली देने लगोगे, ये समझ लो। मैं नहीं करता हूँ, मैं नहीं डालता हूँ। देखो मेरे में तो कुछ भी, देखो ये चीज़ फंडा जो मैं अभी कर रहा हूँ ना, एक्चुअल में ये जो है फील्ड में ज़बरदस्त वर्क करता है, क्योंकि देखो यहाँ पे लिमिटेड सॉइल होती है, लिमिटेड आपका जो है पानी डाले आप एक दिन में सूख जाता है, तो लिमिटेड, तो वो चक्कर होता है। इसमें जो है चैलेंजेस ज़्यादा होते हैं। और यही चीज़ फार्मिंग जो है, अगर आपने ये चीज़ फील्ड में डेवलप कर ली तो आपको फिर बाद में जो है दो साल के बाद आपको ज़्यादा इनपुट देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन छत पे पड़ सकती है, क्योंकि देखो इसमें देखो बहुत ज़्यादा अगर और भी आपको प्रोडक्शन लेना है, इसमें मेरे में देखो कुछ भी ऐसा नहीं है बचा है, ग्रीन्स अच्छा है और इसमें देखो ये भी पूरा तैयार है सब कुछ लगभग, लेकिन और भी अच्छा हो सकता है। ये बहुत, देखो इसमें मैं गुलाब की बात कर रहा हूँ तो देखो बहुत ज़्यादा अच्छा ग्रोथ मैं नहीं बोलूँगा इसको, राइट। क्योंकि देखो इसमें पत्तों में कुछ कमी है, देखो यहाँ पे आयरन वगैरह की कुछ तो येलो पन है इसमें। तो मैं वही कह रहा हूँ, अगर आप रेगुलर डाल रहे हो ना इसमें गोकृपामृतम या वो, और थोड़ा सा देखो फ्रेश गोबर मिल जाए आपको तो बेस्ट है। फ्रेश गोबर मिले और फ्रेश गोबर को घोल के डाल लो और मॉइस्चर मेंटेन रखो, बस। जो हमारे फार्मिंग ग्रुप के हमारे जो एक्सपर्ट्स हैं वो यही बताते हैं, और मुझे भी ऐसा लगता है कि जिससे आप फ्रेश गोबर डालोगे ना इसमें, अब जैसे केचुए आ गए एक बार, अब इसमें फ्रेश गोबर आप डालोगे तो वो केचुए के लिए अच्छा फूड है। हाँ, जब तक उसमें मॉइस्चर रहे, अगर मॉइस्चर नहीं रहे तो वो गलत इफेक्ट कर सकता है फ्रेश गोबर। इसलिए आपको देखो इसमें इतना देखो पूरा, हाँ मल्चिंग वगैरह, हाँ मल्चिंग भी जो है आपका एक बहुत बड़ा स्टेप है नेचुरल फार्मिंग में, मल्चिंग। और एक नंबर ऑफ नंबर दो तुम्हारा ये जो है गोकृपामृतम या जीवामृत, जो केचुए लाने का तरीका समझ लो आप। और मल्चिंग, मल्चिंग मीन्स ये मिट्टी को आपको कवर करके रखना है। तो मल्चिंग दो टाइप की होती है, एक हो गया लाइव मल्चिंग। लाइव मल्चिंग ये देखो यहाँ पे पूरा आ, हमारी जो क्यारी डेढ़ फीट की है, इसमें आप देखो ये लाइव मल्चिंग है समझो, क्योंकि इसमें एक प्लांट जो है पूरी मिट्टी को कवर कर रखे हैं, राइट। जो भी मैंने निकाला देखो पत्ते पत्ते उसी में डाल दिए, तो ये हो गया ड्राई, क्योंकि अब ये कट गया है तो ये ड्राई ही हो जाएगा, तो ये ड्राई मल्चिंग हो गया। और वो लाइव प्लांट्स है जो ये जो बाकी जो प्लांट्स हैं लाइव है, ये भी मिट्टी को कवर ही किए हैं, राइट। देखो यहाँ पे ये इसको ड्राई मल्चिंग है ये, क्योंकि यहाँ पे पत्ता जो भी है काट कूट के पत्ते जो भी हैं इसी में डाल दिया हमने। तो वो एक ड्राई मल्चिंग और लाइव मल्चिंग, जिससे आपने इसमें धनिया लगा दिया, मेथी लगा दिया, तो वो लाइव मल्चिंग हो गया। तो मल्चिंग भी करना है आपको, मिट्टी को ढक के रखना है। ऑर्गेनिक फार्मिंग में क्या बोलते हैं कि भाई मिट्टी को एकदम क्लीन रखो। क्लीन रखोगे तो क्या होगा, सिंपल सी बात है, उसका जो मॉइस्चर है उड़ जाएगा, आपको पानी बार बार डालना पड़ेगा। जो माइक्रोबियल एक्टिविटीज़ कैसे होती है, जो उसमें मिट्टी में मॉइस्चर नहीं रहेगा तो माइक्रोब्स नहीं रहेंगे, लाइफ नहीं रहेगी उसमें, डेड हो जाएगी ना। देखो मिट्टी जो है लाइव मिट्टी जो होती है और एक धूल होती है, हिंदी में डस्ट, डस्ट बोलते डस्ट, हाँ डस्ट में मतलब लाइफ नहीं होती है, करेक्ट। तो उसमें माइक्रोब्स नहीं होते हैं। तो दोनों में डिफरेंस यही है ना कि एक में माइक्रोब्स हैं, डस्ट में जो है माइक्रोब्स नहीं है। तो आपका जो मिट्टी जब सूखेगी, जिसको ऑर्गेनिक फार्मिंग करोगे आप, मिट्टी को एक्सपोज करके रखोगे, माइक्रोब्स डेड हो जाएंगे ना। माइक्रोब्स भाई आ, उसको मॉइस्चर चाहिए ना।
पानी नहीं चाहिए, बोलते हैं पानी नहीं चाहिए नेचुरल फ़ार्मिंग में, पानी में डुबो के नहीं रखना है इसको, मिट्टी को। देखो यहाँ पे पूरा पानी निकल गया, अब इसमें मॉइस्चर है और इसके ऊपर थोड़ा सा देखो यहाँ पे मल्चिंग नहीं है, यहाँ पे देखो ऐसा दिख रहा है, लेकिन थोड़ा सा ये क्योंकि यहाँ पे शेड है ये बाकी प्लांट्स का, तो यहाँ पे अगर आप कुछ लगा दिए जैसे धनिया मेथी पालक या इस टाइप का, इस मिट्टी को देखो कवर किया हुआ है, तो ये लाइव मल्चिंग है। तो लाइव मल्चिंग या ड्राई मल्चिंग, अगर आप जैसे बड़ा एरिया है तो चांसेस है कि आप ड्राई मल्चिंग ज़्यादा करना पड़ेगा, क्योंकि ये छोटा सा एरिया है, इसमें हमने इतने प्लांट लगा रखे हैं कि लाइव मल्चिंग ऑटोमेटिकली हो रही है। और आप जब छोटा सा एरिया है तो मोस्टली आप भी चाहोगे कि पूरा ज़्यादा से ज़्यादा यूटिलाइजेशन हो, राइट। तो ये है और निचोड़ यही है मेरा कहना, क्योंकि मेरा देखो एक्सपीरियंस है ना, जो स्ट्रगल हमने सीरियसली बहुत स्ट्रगल किया ऑर्गेनिक फार्मिंग में, स्ट्रगल भी किया और आउटपुट भी नहीं मिला। सबसे बड़ी बात है पैसे भी खर्च किए और आप जो है सुबह शाम स्प्रे लेके मार रहे हो बैठ के, तो मतलब एक पैसे का भी जो है वो यूज़फुल नहीं है, ठीक है। तो कुल मिला के देखो आपको केचुए लाना है अपनी मिट्टी में, अगर आप नेचुरल फार्मिंग करना चाह रहे हो, फ्री की सस्टेनेबल फार्मिंग इसको बोलते हैं, तो पहला केचुआ लाना है। केचुए लाने के लिए आप गोकृपामृतम या जीवामृत डालो या गोबर लेके आओ। देसी काऊ का लोग बोलते हैं, अब I don't know कि बाकी वाला काम कितना करता है, लेकिन देसी गाय का बोलते हैं। देसी गाय का गोबर लाओ, घोल के डालो और मॉइस्चर को मेंटेन रखो। I don't know कि केचुए आएंगे कि नहीं, बट <laughs> अगर आप गोकृपामृतम देखो कहीं भी आसपास में आपको मिल जाएगा, अगर वो हो सके तो वो उससे स्टार्ट करो, आपके केचुए आ जाएंगे। और उसके बाद मल्चिंग तो सिंपल सी बात है कि तो ऑनगोइंग प्रोसेस है। आपने ये पत्तियाँ निकली, हमने अभी इसको कट कर दिया पूरा, अब इसमें इसको उठा के डालूंगा। देखो यहाँ पे पूरा एकदम ऐसे पूरा एकदम कबाड़ की तरह डाला हुआ है ऐसा। तो आपको ये चीज़ थोड़ा सा डाइजेस्ट करना पड़ेगा कि भैया ये हमारी मिट्टी में ऐसे मल्चिंग होगी तो हमको बुरा नहीं, तुमको बुरा नहीं लगना चाहिए। तो अगर आप वो डाइजेस्ट कर सकते हो तो आपको करना ही है। मैं तो मतलब अभी आ, हो गया लगभग I think one two year हो गया ये जो नेचुरल वाला फंडा है ना, क्योंकि हमारे एक नेचुरल फार्मिंग मेड इजी जो यूट्यूब पे संकल्प शर्मा जी जो है वो नेचुरल फार्मिंग मैंने मतलब somehow I got connected with him and उसका उनका सेशन लिया, तो then I came to know कि ये इसको हम अप्लाई करते हैं टेरेस पे भी। तो मेरे पास टेरेस ही है, मेरे पास अभी फील्ड तो है नहीं यहाँ पे, राइट। तो काम करता है ये, टेरेस पे भी काम करता है। तो Definitely go for nature farming organic organic मतलब वही है, आप मार्केट से डिपेंडेंसी ख़त्म करो। सिंपल सी बात है भाई, अगर आपको प्रोडक्शन लेना है कंटिन्यूस लेना है तो कंटिन्यूस आपको इनपुट बाहर से आप डालोगे तब तो फिर हो गया आपका। तब तो वही बात हो गई कि आप, देखो इसमें लोग बोलते हैं कि जो है आपका हम कभी कभी क्योंकि देखो इसमें प्रोडक्शन इतना नहीं होता है या प्रोडक्शन लेने के लिए आपको इनपुट इतना ज़्यादा डालना पड़ता है कि लोग क्या बोलते हैं organic फार्मिंग में कि भाई जो है ये तो बस हम फ़न के लिए करते हैं, जो है ये शौक़ के लिए करते हैं। इसमें जो है जितना आपने हंड्रेड रुपीज़ डाला तो हंड्रेड रुपीज़ का भी शायद ना मिले। इसलिए मतलब ये नया चोचला है कि बोलेंगे भाई हम तो जस्ट फॉर फन। भाई मैं भी देखो मेरी भी अभी हॉबी है, इसलिए है कि क्योंकि मुझे आउटपुट भी चाहिए। ऐसा नहीं है देखो मैं बहुत डेकोरेटिव टाइप का या बहुत ज़्यादा क्लीन ऐसा मैं मेंटेन ऐसा टाइप का नहीं कर पाता हूँ मैं। लेकिन देखो कुछ लोगों को एक अच्छा खासा हॉबी होता है, वो देखो हॉबी के साथ भी इसको अच्छे से मेंटेन, वो उनके लिए बहुत ज़्यादा सही है ये, जिनको हॉबी होती है ना। देखो हॉबी तो मुझे भी है, अब बिना इंटरेस्ट के आप कोई चीज़ करोगे ही नहीं, क्योंकि मैं जितना टाइम इसमें वन आवर स्पेंड कर रहा हूँ, वन आवर में मैं कितने पैसे जो है अर्न कर लूँगा, राइट। मैं सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ भाई, तो आप मेरा जो वैल्यू है वन आवर का वो गार्डन से नहीं मिलेगा, लेकिन मुझे ये पसंद है, हॉबी तो है डेफिनेटली, राइट। तो आपको इंटरेस्ट तो होना होगा, राइट, इंटरेस्ट आपको होगा, और दूसरा आपको एक इसमें ओवर द टाइम वैल्यू मिलनी चाहिए। आपने जो एफर्ट डाला, मैं मेरे मैं सोच रहा हूँ कि मेरी वैल्यू जो है वन आवर का मैं हंड्रेड रुपीज़ है, राइट, और हमको इसमें से कम से कम भाई टेन रुपीज़ तो मिलना, तो आपको तभी इंटरेस्ट मेंटेन रखोगे ना आप। अब इसमें से आपको जो है आपने टेन रुपीज़ डाला और जो है मिल ज़ीरो पैसे रहा है। आपने जैसे organic फार्मिंग आपने शुरू किया तो चलो ठीक है, इसमें आपने हंड्रेड रुपीज़ आपने हर हफ्ते सपोज करो डाला इसमें हंड्रेड रुपीज़, और आपको आउटपुट जो है क्या मिल रहा है, टेन टेन रुपीज़ का मिल रहा है, या मिल भी नहीं रहा है, आपका एफर्ट तो जा ही रहा है, आपको आउटपुट उतना मिल ही नहीं रहा है, आप जो है स्प्रे मारते घूम रहे हो, आप उसमें पैसे लगाते जा रहे हो और आउटपुट उतना नहीं मिल रहा है। अब इसमें क्या है कि लगभग मेरा बाहर से मैं देखो आ, कुछ डाल नहीं रहा हूँ, ठीक है, पानी डालता हूँ, राइट, कम से कम मॉइस्चर मेंटेन करने के लिए। अब पानी और एफर्ट इसका जो है कॉस्ट तो दोनों में ही आता है फ़िलहाल। <laughs> तो Definitely friends go for natural farming organic definitely avoid करो। देखो, अगर आपके पास हमने ग्रो किया इसमें सपोज़ करो हमने मस्टर्ड ग्रो किया, मैं नॉर्मल नेचुरल फ़ार्मिंग की बात कर रहा हूँ, जो आपके पास फ़ील्ड है सपोज़ करो राइट आपके पास मस्टर्ड ऑयल आपने निकाला और आपका जो खली बच गया, मस्टर्ड खली जो मस्टर्ड केक बोलते हैं, वो अच्छा है। आप मार्केट से वही लेके आओगे और डालोगे sixty rupees K G twenty rupees K G whatever तो मैं उसको अच्छा कंसिडर नहीं करूँगा कि आप वो मत करो, क्योंकि मैं उसको फिर से बोलूँगा कि वो organic फ़ार्मिंग की तरफ़ आप जा रहे हो। मार्केट पे डिपेंडेंसी मत बनाओ। हाँ आपने ग्रो किया यहीं पे और आपको मस्टर्ड केक मिल गया आपकी फ़ील्ड से, अब डालो अच्छा है। एक सोर्स आपको मिल गया अच्छा है, डालो आप, कोई दिक्कत नहीं है। नीम ऑयल आप घर पे बना रहे हो, डालो, कोई दिक्कत नहीं है। तो सब कुछ जो है देखो, आपको कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप गौ कृपामृतम आप रेगुलरली डाल रहे हो या जीवामृत रेगुलरली डाल रहे हो, शुरू में आप जब शुरू करते हो तो आप वो डालना शुरू करो, क्योंकि आपको आपके ज़मीन में वो पावर नहीं होगा ना, न्यूट्रिशन नहीं होगा फाइट करने के लिए इंसेक्ट से, अपने को हेल्दी रखने के लिए, तो शुरू में आपको वो डालना पड़ेगा। और अगर आप रेगुलरली डाल रहे हो ना, तो भाई मुझे बस शेयर करना, बस आप जो है आपकी गार्डन में जो आप थोड़ा सा टाइम स्पेंड कर रहे हो, मैं बिना टाइम स्पेंड करने वाला गार्डनर हूँ मैं मैं टाइम नहीं स्पेंड करता हूँ इसमें ज़्यादा, तब जो है फिर भी मेरा एक सेटिस्फेक्शन लेवल है, इसलिए मैं बना रहा हूँ कि जो भी एक हॉबी ड्राइव ड्राइवर हॉबी गार्डनर्स है ना, उनके लिए भाई organic organic is kind of myth है, बस खाली आपका पैसा लुटाने का एक बहुत अच्छा तरीका है। आप पैसे हैं तो कोई दिक्कत ही नहीं है, खर्च करो, मैं तो बट नहीं सजेस्ट करूँगा। तो friends that's all, thank you.